आपका स्वागत करती हूँ SSB Crack Exam चैनल पर तो मैं आई हूँ आज आप सबसे बात करने एक भारत के नए इंफ्रस्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के बारे में जिसने अभी हाल ही में अपना वर्ल्ड के टॉप प्रोजेक्ट में भी अपना नाम बनाया है तो चलिए आज हम बात करते हैं इंडिया's International Convention and Expo Center जो की है जिसका नाम रखा गया है येशो भूमी के बारे में हम जानेंगे पूरे लेक्चर में की येशो भूमी क्या है या क्या इसके में फीचर्स है और इसमें ऐसे कौन से फीचर्स है जिसने इसको वर्ल्ड के टॉप प्रोजेक्ट में एक नाम दिया है तो चलिए बढ़ते हैं आगे तो इस पर्टिकुलर जो न्यूस के बारे में हम बाग करने जा रहे हैं बेसिकली कल 17 सक्टमबर के दिन जिस दिन हमारे प्रधान मंत्री जी का बर्डे भी होता है उसी पर्टिकुलर दिन ये करेंगे announcement इस चीज की जो है first phase of India International Convention Center जिसका नाम रखा गया है यशो भूमी जो की है हमारा दिल्ली में जो की दौरका में दिल्ली में पर्टिकुलर ले इसको बनाया जा रहा है तो कल जो प्रधान मंत्री है ये इसको dedicate करेंगे हमारे nation के लिए हमारे भारत के लिए और इसके साथ ही एक और नया station जो की दौरका सेक्टर 25 जहां पर यशो भूमी बन रहा है उसका अभी inauguration होगा जो यशो भूमी को basically airport line से directly connect कर देगा अब हम जानेंगे आगे retail में की सारी बात क्या है तो जो हमें समसब जानते हैं कि Modi जी का world में बाकी जो हमारी meetings को लेके ये world में जो उनके relations बाकी countries के लिए हमेशा उस पे एक focus point रहा है उसी particular चीज के साथ उनका एक जो सपना था एक जो vision था वो था हमारे देश में world class infrastructure बनान की meetings, conferences and exhibitions. तो चलिए बढ़ते हैं आगे तो purpose कोई भी अगर convention center होता है तो उसका main purpose होता है उसका basically है large scale events and conference भारी मातरा में जब लोगों को इकठा करके कोई conference करना ठीके उसी का यह ही purpose है वो सेफ करता है हमारा convention center जिसके अंतर आप ideas share कर सकते हैं यह कोई भी particular चीज जैसे हमार वैसे ही अगर और भी कुछ conferences, events हो तो उन particular चीज़ों में हम convention centers का use करते हैं तो अब हम start करते हैं ये शोभूमी को जानने के लिए पूरा का पूरा details कि ये ये शोभूमी basically है क्या तो देखी ये शोभूमी के उपर जिसे मैंने बात की तो ये है second convention center क्योंकि हाली में first convention center जो थ हमने काफी नहीं नहीं चीज़े देखी थी जैसे नटराज से चुका होना तो वैसे ही ये शोभूमी वो तो एक particular G20 summit के लिए बनाया गया गया ये शोभूमी जो basically बनाया जा रहा है इसमें बहुत ही उमदा जो features हैं हमें देखने को मिलेंगे जो हम आगे discuss भी करेंगे तो ये सारा का सारा बात है ये शोभूमी को लेकि तो चलिए बढ़ते हैं आगे कि ये शोभूमी जिस हमने बात की कि क्या है तो हमने बात की करवेंशन सेंटर के लिए तो ये world's largest MICE facilities के बीच में भी अपना एक ranking बना रहा है MICE का मतलब क्या है meetings incentives conferences and exhibitions तो उनको MICE facilities बोलते हैं ज जो basically जहां पर बड़ी-बड़ी ऐसी conferences या ऐसी कोई भी जो infrastructure basically design किये जाते हैं किस चीज के लिए हमारे ऐसी बड़ी conventions है जब delegates groups जब मिल रहे हो उनके particular meetings के लिए जब हम उनको use करते हैं तो इसका जो total area है project area है वो है 8.9 lakh square meters total जो built up area बन के आएगा that was the 1.8 lakh square meters तो आप देख स है तभी यह world में भी एक top infrastructure में अपनी जगा बनाएगा तो सबसे बहला जो key feature है हमारा यह शभूमी का है data is related to the largest LED media facet तो देखें यह 73,000 square meter of area का comprise करें इसके अंदर basically है क्या 15 convention rooms हो गए main auditorium रहेगा grand ballroom रहेगा 13 meetings rooms को जगा दी गई है इसमें basically और जिसके अंदर 11,000 delegates एक time पर आके बैठ सकते हैं तो आप सूचे 11,000 लोगों को एक ही particular जीव है और वो भी कोई ऐसे नहीं कि आपने ground में कटे कर दिया उनको particularly properly seating के साथ क्योंकि जब delegates की बात आता तो of course बाखी countries के एक high authorities ही आपके पास आती हैं तो आप उनको normally तो treat नहीं कर सकते हैं तो यह 11,000 delegates को यह एक बार में अपने जो इसकी जो capacity है वो है hold करने की data सना 11,000 delegates यह है एक largest LED media facet जो इंडिया के अगर हम बात करें तो एक largest LED media facet भी बनेगा और जो main auditorium है जो main hall है इनका उसमें जो capacity है guest की that is around 6,000 तो देखे हैं हर एक जो data मिल रहा है या जो हम figure देख रहे है जो हम फिक capacity decretors and thousands you can just imagine कि यह अपने आप में कितना बड़ा एक project बनने वाला है एक और जो नहीं एक अच्छी चीज इसमें जो अलग सी चीज इसको बनाता है ये श्भूमी को that is the largest exhibition halls in the world one of the exhibition hall जो basically showcase करेगा हमारे इंडिया के culture को तो जो exhibition hall का main theme रहेगा उसमें क्या है हमारा इंडिया culture के बारे में बताया जाएगा अलग-अलग रंगोली patterns उसमें दिखेंगे ये sound absorbent metal cylinders, lit up pattern walls, walls के नहीं हमें भी पता है कि इंडिया की culture में बहुत जगा, अलग-अलग paintings, walls के साथ, floors के साथ, ये नहीं नहीं चीज़े जो particularly sound के साथ हम देख रहे हैं, even अगर आप floors प बनाया जाएंगे, जिसके बीच में एक brass in lake जो represent करेगा अब ये रंगोली patterns को ये सब चीज़े बनाई जा रही हैं, तब सोच सकते हैं कि ये particular infrastructure बन के आएगा, जो इसका final result सामने आएगा, ये अपने आप में एक देखने वाली चीज़ जरूर होगा, और वैसे भी भारत के अंदर तो culture हमेशा सबको attract के किया है, लेकिन जाब हम culture की बात करें, वहीं पर हमारी जो सरकार है, वो sustainability को विल्कुल भी नहीं भूली, ठीक है, मैं आपको बार-बार कहते हूं कि जो इस ताम पे हमारी key points है, that are all related to sustainable development, हमारा हर जगा जो focus है, that is the green climate, ठीक है, sustainable development के ओपर, तो हम उसमें इसको भी कैसे बूलते, और वैसे भी इंडिया को हमेशा main focus रहता है, इन सब चीजों के उपर, तो इसी चीज के लिए इस particular building में हमें देखने को मिल रहा है, 100% wastewater reuse, state-of-the-art wastewater treatment system इसमें लगाया गया है, rainwater harvesting के विसमें ध्यान रखा गया है, rooftop solar panels दिये गए हैं, और स पास green city platinum certification भी इस particular project को मिल चुका है, तो ये भारत जहां पे एक इतना बड़ा project बनाने जा रहा है, उससे sustainability को नहीं छोड़ा, rainwater harvesting, wastewater reuse, solar panels, even plus green building के जो basic हमारे जो points होते हैं, उनका भी उनमें ध्यान रखा गया है, और इसी लिए इसको platinum certification जो की IGBC देती है, वो भी इसको मिल है, तो वही culture blend with our sustainability, culture को भी हम showcase कर रहे है, sustainability के उपर भी ध्यान रहे है, एक इतना बड़ा project भी बना रहे है, हम देखा जाये तो हर तरह से हर sector का हम ध्यान रख रहे है, जहांपे हम अपने एक मोदी चीज जो उनका vision है, world infrastructure के लिए, उसको ध्यान रख रहे हैं, और चो basically all over the world इस time पे जरूरत है, sustainability के उनको भी include किया जा रहा है, plus हम अपना जो culture, अपना history है, उसको भी नहीं भूर रहे हैं, उसको भी हम एक exhibition में showcase कर रहे हैं, तो इस देखा जाये है, तो इस पूरा का पूरा infrastructure एक total blend है, यह wholesome एक result है हमारे India को जो पूरा दर्शाएगा, और यह वैस की principles पे चलता है, तो यह भी उसका एक example है, एक और चीज़ जो इसमें देखने को मिलेगी, that is the unique grand fire space, जैसे हम जब जानते हैं, जो basically आप सबने देखा होगा, कि एक entry के लिए, delegate entries के लिए, particularly इसको design किया जाएगा, जिसके अंदर copper ceiling रखी गई है, filter light through various skylights, copper ceiling जिससे आप light को filter करेंगा, different skylight आपको देखने को मिलेगी, VVIP launches, media rooms, clock facilities, ticketing centers, यह सब चीज़ें आपको इस पूरे के पूरे infrastructure को देखने में मिलेगी, and even इस infrastructure को link किया जाएगा, direct हमारी जो airport line है, उससे, और इसी के लिए साथी, जो द्वार का, में सेक्टर 25 है, वहाँ पे इसको बनाया जा जाएगा, हाली में जो हमारी speed है, metros की वो चलती है, 90 km per hour, लेकिन इस project के बाद आपको start किया जाएगा, 120 km per hour की speed से हमारी जो metros है, वो चलेंगी, even जो traveling time है, airport तो यह शो भूमी, वो specifically रखा गया है, सिरफ 21 minute through metro, तो of course connect कर रही है, अगर माल लीजे कोई delegates airport पर ही सब आएंग sustainability, even connectivity के उपर भी ध्यान रखा जा रहा है, so that was all related to the यह शो भूमी, I think आपको clear हो गया होगा कि यह शो भूमी में हमें क्या-क्या देखने को मिलेगा, and बहुत जाद हो सकता है कि जैसे हम बने हम लोग भी उसको देखने जरूर जाए, and we can experience this different infrastructure जो कि हमारे भारत में बनने व online, हर महीने हमारे batches बैठते हैं, आप जल्दी से इनको join कीजिए, plus SSB crack exam त्यारी कराता है आपके defense exam की SSB, CDS, M-F-CAT की, तो आप जल्दी से enroll कीजिए in courses में, और जब भी आप enroll करें तो discount code जो कि है warrior 10, यह लगाना ना भूलें, जैसे warrior 10 लगाएंगे, आपको मिलेगा 10% का off उस particular course में, so that's all for the day, thank you so much, जैहन, जैभारत! झाल